कॉंग्रेस को लोग कमजोर समझने लगे थे और आम आदमी पार्टी में शामिल होने लगे थे पिछले दो-तीन महिनों से लोग आम आदमी पार्टी में एक-एक करके शामिल हो रहे हैं ऐसा लगने लगा था कॉंग्रेस पार्टी कमजोर हो रही है और आम आदमी पार्टी मजबूत हो रही है लेकिन कल फरीदाबाद में कॉंग्रेस ने एक बड़ी रेली करके अपनी ताकत का प्रदसन किया और साबित कर दिया कि कॉंग्रेस पार्टी अभी कमजोर नहीं हुई है और एक बार फिर से कॉंग्रेस के पक्ष में फरिदाबाद में माहौल बन रहा है अब देखते हैं आम आदमी पार्टी को इसका नुकसान होता है या भाजपा को इसका नुकसान होता है लेकिन कॉंग्रेस ने एक बड़ी रैली करके अपनी ताकत का प्रदर्शन जरूर कि जिसमें 15-20,000 लोग आये तपती गर्मी में भारी संख्या में लोग आये और भाजपा के साथ साथ आम आदमी पार्टी की भी टेंसन बढ़ा दी आप लोग देख सकते हैं रैली में खचा खच भीड है अब देखते हैं आने वाले समय में कॉंग्रेस के पक्ष में महौल ब झाले संख्या के साथ आम चाईलि को देखते हैं अल्या कर दोग के साथ सबफे तड Integन का से वे कि बाले संख्या उे टो गार्मी गर्मी टेंसन बढ़ाफ के सहनै ये खङते हैं रैंसफंग्दco थेंसादोंब देखते हैं तो आफने उत्जा हो आगे खिक्श के शिमाज-